भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता व उत्तर प्रदेश विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष, पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल केशरी नाथ त्रिपाठी का रविवार सुबह लगभग पाँच बजे निधन हो गया। वो नवासी वर्ष के थे। लंबे समय से बीमार चल रहे थे। आज शाम चार बजे Prayagraj के रसूलाबाद घाट पर उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। उनके निधन पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत अन्य नेताओं ने शोक व्यक्त किया है। दस नवंबर उन्नीस सौ चौंतीस को जन्मे पंडित केशरी नाथ त्रिपाठी अपने पिता की सात संतानों में चार बेटियों और तीन बेटों में सबसे छोटे थे। उनका घर पर ही इलाज चल रहा था। वो तीन बार विधानसभा अध्यक्ष भी रहे। तीस दिसंबर को उनकी तबीयत बिगड़ने पर अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हालांकि उसके बाद चार जनवरी को सुधार होने पर डिस्चार्ज होकर घर आ गए थे। वहीं पर उनका इलाज चल रहा था। तबीयत में सुधार होने पर केशरी नाथ त्रिपाठी को आज ही लखनऊ के एस जी पी जी आई में भर्ती कराया जाना था, लेकिन हार्ट अटैक आने से उनकी सांसें थम गई। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल रहने के अलावा उन्होंने बिहार और त्रिपुरा के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार भी संभाला था। केशरी नाथ त्रिपाठी Allahabad high court के सीनियर एडवोकेट और संविधान विशेषज्ञ थे। इसके अलावा दो हज़ार चार में जौनपुर सीट से लोकसभा का चुनाव भी लड़ा था। वहीं केशरी नाथ त्रिपाठी यू पी विधानसभा में कई बार स्पीकर के पद पर भी रह चुके हैं। इसके अलावा उन्होंने भाजपा में प्रदेश अध्यक्ष समेत कई महत्वपूर्ण सांगठनिक पदों की जिम्मेदारी निभाई है। पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल तथा प्रदेश विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष केशरी नाथ त्रिपाठी के निधन पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उपमुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य सहित अन्य ने गहरा शोक व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने केशरी नाथ त्रिपाठी के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने जारी एक संदेश में कहा है कि केशरी नाथ त्रिपाठी एक वरिष्ठ और अनुभवी राजनेता थे। वे संसदीय नियमों, परंपराओं और विधि के गहरे जानकार के साथ साथ एक विद्वान अधिवक्ता और संवेदनशील साहित्यकार भी थे। उनके निधन से समाज की अपूरणीय क्षति हुई है। मुख्यमंत्री ने ईश्वर से दिवंगत आत्मा की शांति की प्रार्थना करते हुए शोक संतप्त परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की है। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि भाजपा के वरिष्ठ नेता, पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल, हम सभी कार्यकर्ताओं के मार्गदर्शक पंडित केशरी नाथ त्रिपाठी के निधन से अत्यंत दुखी हूँ। भारतीय जनसंघ से भाजपा तक जीवन भर कार्य करने वाले पंडित जी का निधन पार्टी व राजनीतिक जगत के लिए अपूरणीय क्षति है। वहीं उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य का मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में होने वाला कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया है।